तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अगर आपके पास विंडोज़ 10 मशीन है और विंडोज़ 10 मशीन के ऊपर हमेशा ये अक्सर प्रॉब्लम आती है कि डेस्कटॉप पे अगर आप माउस का right click context menu launch करते हैं राइट क्लिक बटन प्रेस करने के बाद, तो वो हमेशा आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में आ रही है। चाहे आप माउस को किसी भी एरिया में अगर आप प्रेस करें राइट क्लिक को, तो राइट क्लिक कॉन्टेक्स्ट मेनू जो है वो हमेशा लेफ्ट साइड अवेलेबल हो रही है। तो आपको कुछ नहीं करना है, स्टार्ट बटन पे जाना है और रन मेनू को लॉन्च करना है। और यहाँ पे एक छोटी सी कमांड है सेल कॉलन कॉलन, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, जहाँ से आप सिंपली इसे कॉपी कर अपने विंडोज 10 मशीन के रन मेनू में पेस्ट करें और आपके पास टैबलेट पीसी सेटिंग ओपन होकर सामने नजर आएगी स्क्रीन के ऊपर। अदर टैब पे प्रेस करेंगे और यहाँ पे आप देखिए right handed and left handed. अगर आप राइट हैंडेड यूजर है तो आपके लिए लेफ्ट हैंडेड सेटिंग्स को इनेबल करना है और अगर आप लेफ्ट हैंडेड यूजर हैं तो आपको राइट हैंडेड सेटिंग्स को इनेबल करना है। तो जैसा कि मैं राइट हैंडेड यूजर हूं और राइट क्लिक कॉन्टेक्स्ट मेनू हमेशा यहां पे देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंडेड के रूप में इनेबल हुई है और जब भी आप राइट क्लिक प्रेस करेंगे तो राइट साइड में वो अवेलेबल होकर आएगी, क्योंकि आप राइट हैंडेड यूजर है, राइट साइड में आपकी जो है कॉन्टेक्स्ट मेनू अवेलेबल होकर आ रही है, जो कि आप नॉर्मल रूप से एक्सपीरियंस फील करते होंगे। तो यहाँ पे अब जो राइट क्लिक करेंगे तो ये पहले जैसे काम करने लगी है। राइट क्लिक राइट यूजर के लिए राइट साइड में कॉन्टेक्स्ट अवेलेबल होनी चाहिए। ओके, तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।